गुड आफ्टरनून बच्चों। तो हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था आहार नाल के बारे में, जिसमें आपने पढ़ा कि हमारा मुंह की जो ओपनिंग है, जिसे मुख कहते हैं, इसे हम इंग्लिश में माउथ कहते हैं, ठीक है। उसके बाद ये कैविटी आती है जहाँ खाना जाता है, जहाँ दांत और जीभ है। उसके बाद ये जो खाना है ये पीछे को जाता है। यहाँ पर एक साथ में एक और पाइप है जिसको विंड पाइप कहते हैं, और ये हमारी फूड पाइप है जहाँ से भोजन नीचे को जाएगा। अब ये भोजन नीचे जाएगा ऐसे, और ये जो फूड पाइप है ये खुलेगी यहाँ पर, और ये थैलीनुमा जो आकृति है और जिसे हम यू शेप कहते हैं, उल्टा यू, ये है स्टमक, ठीक है। और इसके नीचे ये जो पाइप आगे चली गई, ये पाइप आती है हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन, ऐसे बनाते हैं इसको। और ये बहुत ज़्यादा इसमें कॉइलिंग है, ठीक है। ये कॉइल्ड इसके पीछे से हम लाते हैं और इस तरह से इसकी कॉइलिंग है, ठीक है। ये कॉइलिंग हो रही है यहाँ पे, और यहाँ से पीछे से ऐसे बनाया हमने, ठीक है। और लास्ट में ये हम बनाएंगे इसका कि यहाँ से ये खुलेगी आगे जाकर यहाँ पर, ये पाइप यहाँ खुलेगी। और यहाँ जो ये पाइप खुल रही है, यहाँ पर हम इसका ओपनिंग बना रहे हैं। ये बड़ी इंटेस्टाइन है जो ज़्यादा चौड़ी है, इसके चारों तरफ इसको बनाया गया ये ऐसे, और यहाँ से हमने यहाँ से और यहाँ पे ये रेक्टम है, मलाशय, जहाँ मल एकत्रित होता है, और अंतिम भाग जिसको गुदा कहते हैं, जहाँ से भोजन बाहर जाता है, अनपचा भोजन, ठीक है। तो ये हमारी आहार नाल है। इसको आमाशय को थोड़ा सा और बड़ा करते हैं, सबसे चौड़ा भाग है क्योंकि। ये बनाया हमने आमाशय, ओके। तो देखिए ये है मुख, जिसे हम कहेंगे माउथ।
ये है मुख गुहिका, जो ये स्पेस है जहाँ पर आपको दांत और जीभ होते हैं। ये मुख गुहिका है, ये सबको बनाना आना चाहिए, ठीक है। मुख गुहिका का मतलब है बकल कैविटी, बकल कैविटी। उसके बाद ये है फूड पाइप, इसका नाम है स्टमक यानी अमाशय। और अमाशय के आगे जो ये क्वाइल्ड है सबसे लंबा भाग, ये है स्मॉल इंटेस्टाइन, क्षुद्रांत्र, छोटी आंत, ठीक है। ये क्वाइल्ड पार्ट है पूरा और ये यहाँ पर खुल रही है। ये जो पार्ट है ये हमारी आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग, जिसको लार्ज इंटेस्टाइन कहा है, इसको हम कहते हैं बृहदांत्र। उसके बाद जो यहाँ पर अनपचा भोजन है यहाँ इकट्ठा होता है, जिसका नाम है रेक्टम यानी मलाशय। और अंतिम द्वार जहाँ से बाहर जाएगा अनपचा भोजन, जिसको हम एनस कहते हैं, यानी हिंदी में कहेंगे गुदा। तो ये वो नाल है जहाँ से भोजन होता हुआ घूमेगा और बाहर जाएगा। तो इस भोज आहार नाल में इसे हम कहते हैं एलिमेंट्री कैनाल। ये हमारी एलिमेंट्री कैनाल है, आहार नाल। ऊपर लिख देता हूं मैं, आहार नाल। और इस आहार नाल से जब भोजन गुजरेगा तो वो पचता हुआ जाएगा और यहाँ तक जब पहुंचेगा तब तक पूरा पच गया होता है। तो यहाँ नीचे के भाग में, क्षुद्रांत्र के निचले भाग में भोजन का पाचन जो है, पाचन पूर्ण हो जाता है। Digestion get completed in the lower part of the intestine, निचले भाग में, ठीक है, निचले भाग में पाचन पूर्ण हो जाता है, ठीक है। यहाँ से आगे पाचन पूर्ण होता है। अब जो पाचन क्रिया है, इस पाचन क्रिया में, डाइजेशन में सबसे पहले सभी बच्चों को ये पता होना चाहिए पाचन यानी डाइजेशन किसे कहते हैं। जो भोजन हम खाते हैं, जो फूड हम लेते हैं, तो वो जब मुंह के द्वारा अंदर जाएगा, जहां हम उसको सॉफ्ट करेंगे, चबाएंगे, अपनी लार में मिलाएंगे, तो भोजन सॉफ्ट हो जाता है। और इस पूरे प्रक्रम में भोजन का पाचन होता रहता है। और पाचन का अर्थ है भोजन के जो अवयव हमें चाहिए, जो जटिल रूप में है, जटिल अवयव हैं जो भोजन में, यानी कॉम्प्लेक्स कंपोनेंट है, कॉम्प्लेक्स फ़ूड कह दूँ मैं इसको, इसका ब्रेक डाउन करना है। इसका ब्रेक डाउन होता है, इस पूरी नाल में ब्रेक डाउन होता रहता है और जब निचले भाग में यहाँ कहीं पहुँच जाता है तो कंप्लीट हो जाता है वो। तो इसका ब्रेक डाउन यानी विखंडन, क्या हुआ उसका? विखंडन। तो ये जो विखंडन होता है, विखंडन हुआ कॉम्प्लेक्स फ़ूड का, तो कॉम्प्लेक्स फ़ूड का क्या बनेगा? Simple food. Simple food का मतलब है सरल भोजन। सरल अवयव बन जाएँगे अब जटिल अवयव के, सरल अवयव बन जाते हैं। और जैसे हमारे भोजन में क्या उपस्थित होता है, आपको पता है भोजन के अवयव मुख्य जो पोषक तत्व हैं वो इसके अवयव हैं, जिनमें क्या आता है, मेन तीन है जो जटिल रूप में है, जिन्हें हम पढ़ रहे थे यहाँ पे। एक कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट इसका ब्रेकडाउन होगा और कार्बोहाइड्रेट का ब्रेकडाउन होने के बाद क्या बनेगा? ग्लूकोज, ठीक है। और ये सरल भोजन है। अब जब भोजन यहाँ पच गया स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो इस ग्लूकोज का क्या होगा? ये जाएगा ब्लड में। और कैसे जाएगा वो आपको मैंने बताया था कि हमारी इस स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है, विलाई दीर्घ रोम होते हैं, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट का पाचन हो गया, ब्रेकडाउन हो गया, विखंडन हो गया और इसका सरल अवयव बन गया ग्लूकोज। दूसरा जो जटिल अवयव है भोजन का वो है फैट। और फैट का जब विखंडन होता है तो देखो फैट का विखंडन यहां से स्टार्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। और कार्बोहाइड्रेट का यहां से स्टार्ट हो जाता है, मंड का पाचन यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। मंड एक कार्बोहाइड्रेट है और उसका नीचे पहुंचते पहुंचते ग्लूकोज बन जाता है पूरी तरह। और अमाशय में किसका पाचन होता है? प्रोटीन का, ठीक है। तो पहले समझ लेते हैं फैट का जब पाचन हो जाता है, पाचन मतलब ब्रेकडाउन, विखंडन हो जाता है, तो उसका सरल रूप क्या बन जाता है? Fatty acid. Fatty acid यानी वसा अम्ल और ग्लिसरॉल बन जाता, दो चीजें बनती हैं, ये दोनों सरल अवयव हैं, फैट के सरल अवयव हैं। तो जटिल फैट सरल होकर फैटी एसिड यानी वसा अम्ल और ग्लिसरॉल बनाती है, जो आसानी से निचले भाग में अवशोषित हो जाएगी, वो भी ब्लड में, ठीक है। तीसरा जो हमने पढ़ा था प्रोटीन, ये जो प्रोटीन है ये भी अब ब्रेकडाउन होगा, कॉम्प्लेक्स फॉर्म है, यहाँ पर इसका पाचन स्टार्ट हुआ है और यहाँ से आगे चलता चलता यहाँ इसका पूर्ण पाचन हो जाएगा lower part of the intestine में। तो प्रोटीन के पाचन के बाद उसका क्या बनेगा? अमीनो अम्ल, अमीनो एसिड्स बन जाएंगे, अमीनो अम्ल बन जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह खाया हुआ भोजन पूरी तरह पचने के बाद अमीनो एसिड पूरी तरह पचने के बाद छोटी आंत के निचले हिस्से से कहाँ जाएगा? ब्लड में। अब देखो ये जो छोटी आंत है ना, ये इसको जब आप देखोगे इस तरह से, जब कॉइल्ड पार्ट है इसका, ये हम बना देते हैं ये, ठीक है, ये मान लो छोटी आंत का पार्ट मैं बना रहा हूं। तो इसकी जो आंतरिक भित्ति है, इनर लाइनिंग है, उसमें इस तरह से उंगलियों की तरह के प्रवर्ध होते हैं, इस तरह से, ठीक है, और इस तरह से बना देते हैं। तो देखो अंदर वाली लेयर में इस तरह से उंगलियों के प्रवर्ध होते हैं, तो निचली लेयर में भी होंगे। ये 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 बना दिए हमने। तो इस तरह से हमने बना दिया ये प्रवर्ध। इन उंगलियों की तरह के प्रवर्ध को दीर्घ रोम कहा जाता है। ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस जो हैं इन्हें हम विलाइज कहते हैं। विलाई, विलाई प्लूरल है वैसे, ठीक है। अब देखो जब भोजन पच गया है यहाँ पर, यहाँ पर जो भोजन, यहाँ पर जो भोजन पच गया है निचले हिस्से में, वहां पर वो पचा हुआ भोजन जो है, जो अपशिष्ट है वो आगे जाता रहेगा, लेकिन इनसे टकरा कर, ये दीर्घ रोम से टकरा कर जो पचा हुआ भोजन है वो बड़ा सॉफ्ट हो गया है, ठीक है। जो सॉफ्ट हुआ भोजन है, सरल हुआ भोजन है, वो आसानी से इनके थ्रू एब्जॉर्ब हो जाएगा। यहाँ जैसे टकराता हो जाएगा, यहाँ पर एब्जॉर्ब होता रहता है विलाई में। अब ये विलाइज को ध्यान से देखो, यहाँ ये बनाता हूं मैं, ये मान लो विलाई है, ठीक है, ये तो इस विलाई के अंदर बहुत सारी वेसल्स हैं और, और भी जो फैट को एब्जॉर्ब करने वाले हैं वो भी हैं उसमें, ठीक है। ये बहुत सारी वेसल्स हैं, बहुत सारी ब्लड वेसल्स हैं, तो ये हमने बना दी। जब भोजन इससे टकराएगा तो सरल भोजन है वो इसके अंदर आसानी से एब्जॉर्ब हो जाता है। जैसे क्रीम कितनी सॉफ्ट होती है, स्किन में एब्जॉर्ब हो जाती है ना, तो वैसे ये भोजन यहाँ से पास हो रहा है तो सॉफ्ट जो फूड है इसके अंदर पहुंच जाएगा और भोज ब्लड के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा। अब ये ब्लड जो है, ब्लड इसको हमारे शरीर की सभी कोशिकाओं में पहुंचा देगा। तो एक तरह का ट्रांसपोर्ट सिस्टम है ब्लड हमारा, जो चीजों को पूरी कोशिकाओं तक ले जाता है जहां उनकी आवश्यकता होती है। तो सभी सेल्स तक पहुंचा देगा। बॉडी हमारी सेल से ही बनी है, तो बॉडी के हर एक सेल तक पहुंचा देगा, क्योंकि एनर्जी तो पूरी बॉडी को चाहिए, सिर्फ इंटेस्टाइन या पेट को थोड़ी चाहिए थी। तो ये भोजन ब्लड के द्वारा अब यहाँ से स्मॉल इंटेस्टाइन से कहाँ जाएगा, सभी सेल्स में पहुंच जाएगा जहां इसकी आवश्यकता है, और वहां कार्बोहाइड्रेट से हमें ऊर्जा मिलेगी। बाकी जो अवयव हैं वो जिन कार्यों के लिए हैं वो कार्यों को वहां पूरा करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से भोजन का अवशोषण होता है। इसे हम कहते हैं absorption of food in the intestine. Absorption of digested food, digested food in the intestine. छोटी आंत में, बृहद क्षुद्रांत्र में भोजन का अवशोषण। अब भोजन जो अनपचा है, पचा हुआ भोजन तो चला गया ब्लड में, अनपचा जो भोजन है वो यहाँ से होते हुए अब बड़ी आंत में पहुँच गया। तो बड़ी आंत में क्या है, अब भोजन के पाचन की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसमें जो पचना था वो पहले पच चुका, इसलिए यहाँ पर नहीं होगा कोई पाचन। तो बृहदांत्र में क्या होगा, जो अतिरिक्त जल है, अतिरिक्त जल यानी एक्स्ट्रा वाटर जो है उसका पुनर्अवशोषण हो जाएगा और कुछ विटामिन्स जो हैं, जैसे विटामिन बी ट्वेल्व है, वो यहाँ बनती हैं लार्ज इंटेस्टाइन में, विटामिन बी ट्वेल्व उसकी फॉर्मेशन होती है यहाँ पर लार्ज इंटेस्टाइन में। फिर ये जो वेस्ट है ये रेक्टम में थोड़ी देर के लिए इकट्ठा होगा, जब ज्यादा अमाउंट में हो जाएगा तो ये एक्सपेल हो जाएगा थ्रू the anus, गुदा के द्वारा ये बाहर चला जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से पूरी प्रक्रिया होती है। अब हमने एक और चीज सीखी थी कि जब भोजन का पाचन हो रहा है तो पाचन के दौरान वो पिसता कैसे है, सॉफ्ट कैसे हो रहा है। उसके लिए इस पूरी नाल में, ये जो नाली है बनी हुई जिसको हम आहार नाल कहते हैं, एलिमेंट्री कैनाल कहते हैं, इस पूरी एलिमेंट्री कैनाल में अपनी कुछ मूवमेंट्स होती रहती हैं जिससे फूड जो है अच्छी तरह मिक्स होता है, सॉफ्ट हो जाता है। और इसके अलावा कुछ केमिकल्स मान लो आप जो हमारी बॉडी सिक्रीट करती है, कुछ रसायन छोड़ती है जिन्हें एंजाइम्स कहते हैं। क्या कहते हैं? एंजाइम्स, ये ध्यान रखना आपने। अब ये एंजाइम्स यानी पाचक रस होते हैं, डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं, ये इसमें रिलीज होते हैं भोजन के साथ। सबसे पहले तो आपको पता है मुँह के अंदर जो वाटर है उसमें एंजाइम होता है जो फूड के कौन से अवयव का पाचन करता है, कौन से कंपोनेंट का पाचन करना स्टार्ट कर देता है, कार्बोहाइड्रेट का। और कार्बोहाइड्रेट जो मंड है भोजन में, वो मंड एक कार्बोहाइड्रेट है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है। तो मंड यानी स्टार्च का यहाँ पर जो हमारी लार के अंदर एंजाइम है वो पाचन स्टार्ट करता है। अब ये लार को बनाता कौन है? ये जो एंजाइम है, ये जो पाचक रस है मुँह के अंदर, ये सिर्फ पानी नहीं है, ये पाचक रस है। और ये पाचक रस छोड़ने वाली कुछ ग्रंथियाँ हैं जिन्हें हम सलाइवरी ग्लैंड्स कहते हैं। तीन पेयर होते हैं इसके, ठीक है। ये सलाइवरी ग्लैंड्स हैं, यानी यहाँ पर होती हैं कौन सी ग्रंथियाँ? लाला ग्रंथियाँ। तो ये ग्रंथियाँ यानी ग्लैंड्स हैं जिन्हें हम सलाइवरी ग्लैंड कहते हैं। ये इस केमिकल को रिलीज करती है और जिसका नाम हम बोलते हैं लार।
या सलाइवा। तो ये सलाइवा बहुत इंपॉर्टेंट, इसलिए कहा जाता है कि मुंह में थोड़ी देर के लिए भोजन रहना चाहिए, उसको बत्तीस बार चबाओ अच्छे से। फिर जब पेट में चला जाता है तो आपको पता है अमाशय के अंदर क्या क्या है। म्यूकस है, श्लेष्मा, म्यूकस मतलब श्लेष्मा है, श्लेष्मा रिलीज होता है यहाँ पे, सिक्रीट होता है। स्राव किसका होता है यहाँ पर? म्यूकस का। दूसरा H C L hydrochloric acid का, ये मैंने आपको बताया था। और तीसरा ऐसे डाइजेस्टिव जूसेस हैं, ऐसे पाचक रस हैं जो प्रोटीन का पाचन स्टार्ट करते हैं, प्रोटीन को पचाने वाले पाचक रस हैं। इनके काम मैंने बताए थे, आपको याद रखना है। म्यूकस जो है, जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, ये पेट में आ गया तो ये जला भी सकता है, इसलिए जो आंतरिक भित्ति है, इंटरनल लाइनिंग है स्टमक की, उसके ऊपर एक कवरिंग रहती है म्यूकस की, ठीक है। तो जिसकी वजह से ये केमिकल जो है अंदर वाले सेल्स तक नहीं पहुंच सकता और जिससे हमारी जो सेल्स हैं स्टमक के, अमाशय के, वो बचे रहते हैं एचसीएल से। तो एचसीएल रिलीज क्यों हुआ? एक तो एचसीएल क्या करता है, डाइजेस्टिव जूसेस जो प्रोटीन को पचाने वाले पाचक रस हैं उनको सक्रिय करेगा, इसलिए जरूरी है एचसीएल यहाँ पे। और भोजन के साथ आने वाले जो कोई जीवाणु हैं उनको भी नष्ट कर देगा, ठीक है। तो ये एचसीएल का काम है और भोजन को बहुत ज्यादा सॉफ्ट बना देगा, ठीक है। उसके बाद जब भोजन आगे जाएगा तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लीवर का काम आ जाता है। लीवर से बाइल सिक्रीट होता है और ये बाइल किस लिए जरूरी है? ये पाचन का स्टार्ट करता है वसा का, वसा का पाचन स्टार्ट करता है। और यहाँ से निकलने वाला जो बाइल है वो डायरेक्टली नहीं जुड़ेगा यहाँ क्षुद्रांत्र में, वो पहले स्टोर होगा। एक छोटा सा स्ट्रक्चर होता है जिसे गॉल ब्लैडर कहते हैं, ये सुना होगा आपने। इसको निकाल भी देते हैं कई बार, जब इसमें पथरी हो जाती है तो निकाल भी देते हैं। इसकी पाइप जाएगी यहाँ पे देखिए, और यहाँ पर ये ऐड हो जाएगी यहाँ पर, तो यहाँ पर ये जो बाइल है यहाँ रिलीज होगा। तो ये है गॉल ब्लैडर, ये भी एक ग्रंथि है, ये लीवर भी एक ग्रंथि है। जो लीवर है वो सबसे बड़ी ग्रंथि है, यकृत हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, largest gland of our body, ठीक है, ये याद होना चाहिए आपको। तो ये जो बाइल है, बाइल का मतलब होता है पित्तरस, ऐसा रस जो वसा का पाचन करने में सहायता करता है। तो पित्तरस यानी बाइल सिक्रीट तो हुआ लीवर से, और लीवर के बाद वो स्टोर हो गया यहाँ पर गॉल ब्लैडर में, पित्ताशय में।
पित्ताशय में इकट्ठा हो गया, वहाँ से रिलीज होगा और इंटेस्टाइन में मिलेगा। यहाँ पाचन स्टार्ट होगा अब वसा का। इसके अलावा एक और यहाँ पर हम ग्रंथि बनाते हैं जिसका नाम है, ये पत्ते की तरह की ग्रंथि है जिसका नाम है अग्न्याशय। इससे निकलने वाले पाचक रस भी यहीं मिलेंगे इंटेस्टाइन में। और कुछ रसायन जो है, कुछ पाचक रस, ये जो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन है इसके अंदर के सेल भी छोड़ते हैं। तो वो सारे पाचक रस देखो, इतने सारे पाचक रस इतनी ग्रंथियों से रिलीज होते हैं जो पाचन में सहायता करते हैं। तो कौन-कौन सी ग्रंथियाँ हुई? एक तो लाला ग्रंथियाँ, सलाइवरी ग्लैंड जो मुँह में है। दूसरा, इसके सेल्स अंदर के वो सिक्रीट कर रहे हैं म्यूकस को, एचसीएल को, डाइजेस्टिव जूसेस को यहाँ पर स्टमक में। ये याद रखना है आपने, एचसीएल का काम याद रखना है। यहाँ पर जो डाइजेस्टिव जूस है वो प्रोटीन का पाचन करता है, ये भी याद रखना है। उसके बाद लीवर ग्रंथि है जो बाइल बनाती है, लेकिन डायरेक्टली नहीं यहाँ पे छोड़ती, गॉल ब्लैडर से होते हुए वो बाइल यानी पित्त रस जाता है यहाँ। और एक अग्न्याशय है, पेनक्रियाज है, ये पेनक्रियाज यहाँ लिख देता हूँ मैं, pancreas, C P A N C R E A S यानी अग्न्याशय। यहाँ से भी रसायन निकलते हैं, एंजाइम्स, पाचक रस निकलते हैं। और कुछ पाचक रस इस क्षुद्रांत्र स्मॉल इंटेस्टाइन के सेल्स भी रिलीज करते हैं, सिक्रीट करते हैं, स्रावित करते हैं। तो ये सारी बातें याद होनी चाहिए आपको अच्छे से, ये वीडियो संभाल के रखना है सबने। और यहाँ पर याद रखना, यहाँ पे दांत के बारे में भी हमने पढ़ा था और जीभ के बारे में पढ़ा था अपनी बुक में, उसको भी अच्छे से पढ़ना है आपने। इतना काफी है, अच्छे से पढ़ो, याद करो। फिर भी कोई चीज तुम्हें समझ ना आए, वीडियो को दोबारा देख लो या मेरे से पूछ लो, ठीक है। Okay, thank you.